Welcome to my channel friends, ELIXIR ACADEMY में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे friends BEd first year paper two जो कि है contemporary India and education, lecture number seven देखते हैं इस वीडियो में हम लोग। टॉपिक है हमारा आज का DIVERSITY IN INDIAN SOCIETY, भारतीय समाज में जो डाइवर्सिटी है, जो विविधता है, आज हम सब इस वीडियो में इसको देखेंगे। Describe the diversities based on castes, languages, religions and regions in India, यानी कि भारत में जाति के आधार पर, भाषाओं के आधार पर, धर्म के आधार पर और क्षेत्र के आधार पर क्या-क्या डाइवर्सिटीज़ है, कितनी विविधताएँ हैं, इसको हमें डिस्क्राइब करना है। India is known for its rich diversity which encompasses a wide range of castes, languages, religions and regions. यानी भारत जाना जाता है अपनी बहुत ज़्यादा विविधताओं के लिए, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी के लिए, जिसमें कि बहुत प्रकार के कास्ट के लोग यहाँ हैं, अन्य अनेक प्रकार की भाषाओं के बोलने वाले लोग हैं, कई प्रकार के धर्मों को मानने वाले लोग कई अलग-अलग क्षेत्रों में रहते हैं, क्योंकि भारत एक बड़ा डाइवर्स कंट्री है। Let's explore each of these aspects. तो चलिए ये सारे aspect castes, language, religion, regions को अच्छे से एक्सप्लोर करते हैं। सबसे पहले कास्ट्स। तो भारत में जो कास्ट्स पाए जाते हैं उनके बारे में थोड़ा सा एक देखते हैं description. India has a long history of social stratification based on castes, which are traditionally divided into four main categories. यानी कि इंडिया में बहुत ही प्राचीन इतिहास रहा है इंडिया का, कास्ट को लेकर के जो भेदभाव किया गया है, कास्ट को लेकर के जो वर्गीकरण किया गया है समाज का, वो काफ़ी पुराना है। परंपरागत तरीके से टोटल चार मेन कैटेगरी थी कास्ट्स के, एक ब्राह्मण्स, ठीक, दूसरे क्षत्रिय, तीसरे वैश्य और चौथे शूद्र। ठीक, ब्राह्मण का काम था, ये थे प्रीस्ट्स एंड स्कॉलर्स, तो जो पुजारी लोग थे, जो स्कॉलर थे, वो ब्राह्मण कैटेगरी में आते थे। क्षत्रिय कैटेगरी में वॉरियर्स और रूलर्स आते थे, वॉरियर्स में योद्धा और ये रूलर्स राजागण, वो सब क्षत्रिय थे। वैश्य कैटेगरी में मर्चेंट्स एंड फार्मर्स, ठीक, तो जो व्यापारी और किसान थे वो वैश्य कैटेगरी में आते थे। और शूद्र कैटेगरी में लेबरर्स एंड सर्वेंट्स, जो दास थे, जो लेबर थे, मजदूर सब, वो सब शूद्र कैटेगरी में आते थे। ये प्राचीन भारत का क्लासिफिकेशन है, अब ये सब नहीं चलता है। Additionally there are numerous sub castes and thousands of castes that fall outside the four fold system known as scheduled castes. ठीक, तो इन सब के अलावा ये चार जो वर्ण बताए गए हैं, इनके अलावे भी ऐसे बहुत सारे सब कास्ट्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ कास्ट हैं, जो कि इन चारों कैटेगरी से बाहर हैं, ये फोर फोल्ड सिस्टम से बाहर हैं और इनको शेड्यूल्ड कास्ट कहा गया है।
दलित जिसको कहते हैं, फॉर्मरली नोन एज अनटचेबल्स। तो अनटचेबल्स यानी इनको अछूत कहा गया था। ऊपर वाले ये चार कास्ट जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र थे, ये उन सबसे अलग थे, अछूत थे। ठीक, पांचवी कैटेगरी जिनको शेड्यूल्ड कास्ट अभी कहा जाता है, एंड शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो कि आदिवासी हैं। However, it's important to note that the Indian Constitution prohibits discrimination based on caste and efforts are being made to promote social equality and uplift marginalized communities. जबकि भारत सरकार, ये बात ध्यान देने वाली बात है कि भारतीय संविधान जो है कास्ट के आधार पर होने वाले डिस्क्रिमिनेशन, जो भेदभाव है, उसको मना करती है, प्रोहिबिट करती है कि कास्ट के आधार पर भेदभाव नहीं होने चाहिए, ऐसा हमारे भारतीय संविधान में वर्णन किया गया है। आर्टिकल 15 में आप क्लियर कट इसे देख सकते हो। And efforts are being made, और प्रयास किए जा रहे हैं कि समाज में इक्वालिटी और बनाई जाए जिससे कि मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी का उत्थान किया जा सके। फिर देखते हैं लैंग्वेजेस के आधार पर जो डाइवर्सिटी है अपने कंट्री में उसे भी देख लेते हैं। India is a linguistically diverse country with more than 1600 languages spoken across its vast territory. तो इंडिया एक भाषा के आधार पर बहुत ही ज़्यादा डाइवर्स कंट्री है। यहाँ लगभग 1600 भाषाएं बोली जाती है भारत के इलाके के अंदर। भारत बड़ा देश है और इसमें 1600 के आसपास भाषाएं बोली जाती हैं इनके विभिन्न वर्ग के लोगों के द्वारा। The Constitution of India recognizes 22 officially recognized languages including Hindi, English, Bengali, Telugu, Marathi, Tamil, Urdu, Gujarati, Kannada, Odia, Punjabi and Malayalam. तो भारत में 22 भाषाओं को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया गया है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में। इनमें आप देख सकते हो ये हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, तेलुगु, मराठी, ये सारी भाषाएँ हैं जिनको कि इंडिया में रिकॉग्नाइज्ड किया गया है constitution. Each state and region often has its own dominant language and many Indians are bilingual or multilingual, capable of speaking multiple languages. तो जितना भी स्टेट है इंडिया के, हर एक स्टेट, हर एक इलाके में प्रायः उनका खुद का ही अपना एक लैंग्वेज है, वहाँ के लोग अपने एक अलग प्रकार की भाषाएँ ही बोलती हैं। और बहुत सारे ऐसे इंडियंस हैं जो कि बायलिंगुअल या मल्टीलिंगुअल हैं। बहुत सारे ऐसे इंडियंस हैं जिनको कि दो भाषाएं आती है या दो से ज़्यादा भी भाषाएं आती हैं और ये स्मूथली बोल पाते हैं मल्टीपल लैंग्वेजेस को। तो लैंग्वेज को लेकर के डाइवर्सिटी हमने देख लिया फ्रेंड्स। अब देखते हैं रिलीजन्स को लेकर के जो इंडिया में डाइवर्सिटी पाई जाती है, धर्म के आधार पर क्या क्या डाइवर्सिटी है वो देखते हैं। India is the birth place of several major religions. Bharat जो है जन्मभूमि रही है बहुत सारे बड़े रिलीजन्स की। And it is home to a diverse religious landscape.
और भारत एक ऐसा देश है जहाँ की विभिन्न धर्म को मानने वाले लोग बसते हैं। The major religions practiced in India include Hinduism, Islam, Christianity, Sikhism, Buddhism and Jainism. तो जो मुख्य प्रमुख धर्म जो भारत में लोग मानते हैं वो हिंदू धर्म है, इस्लाम है, क्रिश्चियनिटी, सिख धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म को मानने वाले लोग हमारे देश में, भारत में रहते हैं। Hinduism is the majority religion followed by a significant Muslim population. यानी कि हिंदुइज्म सबसे ज़्यादा डोमिनेंट रिलीजन है, भारत में मेजोरिटी है हिंदू धर्म को फॉलो करने वाले लोगों की, और उसके बाद जो सेकेंड नंबर पर आता है वो है Muslim population. India's religious diversity has shaped its culture, traditions and festivals, fostering a spirit of religious tolerance and coexistence. तो भारत में जो धार्मिक डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, धार्मिक विविधता जो देखने को मिलती है, ये इसकी संस्कृति को शेप देती है, इसकी परंपराओं को बनाई हुई है और इसमें भिन्न भिन्न प्रकार के फेस्टिवल भी आयोजित होते हैं, पर्व भी देखने को मिलते हैं, जिससे कि रिलीजियस टॉलरेंस का भाव आता है और कोएग्जिस्टेंस का भाव आता है। यानी कि एक धर्म दूसरे धर्म के लोगों का सम्मान करे और साथ में मिल कर के इस देश में रहें, ऐसा भाव भी देखने को यहाँ पर मिलता है, क्योंकि हमारे देश में अलग-अलग प्रकार के धर्म को लोगों को मानने वाले लोग हैं। ठीक, नेक्स्ट है regions. India is divided into 28 states and 8 union territories, each with its own distinct culture, traditions and religion language, regional languages. तो रीजन्स मीन्स होता है क्षेत्र। तो भारत एक विशाल देश है, तो इसको विभाजित किया गया है 28 स्टेट्स में और 8 यूनियन टेरिटरीज में, और इसमें से जितने भी स्टेट और यूनियन टेरिटरीज हैं सबका अपना खास कल्चर है, सबकी अपनी अपनी संस्कृति है, सबकी अपनी अपनी परंपराएं हैं, ट्रेडिशंस है, सबको अपना अपना खुद का रीजनल लैंग्वेज है, सभी क्षेत्र का क्षेत्रीय भाषाएं भी है सबकी अपनी अपनी अपनी। These states vary in terms of geography, climate and historical significance. तो ये सारे स्टेट्स जो हैं इन सब की अपनी खास टाइप की ज्योग्राफी है, सबका अपना अलग-अलग प्रकार का क्लाइमेट है और हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस, सबका अपना अपना इतिहास भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। These states vary in terms of geography, climate and historical significance. For example, North India is known for its historical landmarks such as Taj Mahal and the Himalayan mountain range, while South India is renowned for its Dravidian culture and temples. तो आप देख सकते हो कि इंडिया जो नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया है, दोनों का इतिहास भी डिफरेंट रहा है और दोनों अलग-अलग चीज़ों के लिए जाने जाते हैं।
नॉर्थ इंडिया में जहाँ की ताजमहल जैसा एक ऐतिहासिक स्मारक है और हिमालय पहाड़ पड़ता है, वहीं पर साउथ इंडिया जो जाना जाता है वो अपने द्रविड़न कल्चर को लेकर के जाना जाता है और बहुत सारे टेम्पल्स के लिए जाना जाता है। The western region is famous for its vibrant festivals and cuisine and eastern region is known for its rich literature and art. तो भारत का पश्चिमी भाग जो है वो तरह तरह के रंग बिरंगे त्यौहार को मनाने के लिए जाना जाता है और जो पूर्वी भाग है, ईस्टर्न रीजन है, ये अपने बहुत ही वैरायटी के जो लिटरेचर, साहित्य और कला के लिए जाना जाता है। तो क्लियर कट है, भारत का जो क्षेत्र है बहुत ही व्यापक है और अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग प्रकार के लोग हैं, अलग-अलग संस्कृति है, अलग-अलग परंपराओं को मानने वाले, अलग-अलग भाषाओं बोलने वाले लोग हैं, ठीक। और हर एक क्षेत्र कुछ खास चीज़ों के लिए फेमस भी है। It's important to note that while diversity is a defining characteristics of India, there are also ongoing challenges related to social inclusion, discrimination and disparities. ये बात ध्यान देने योग्य है कि इंडिया की चूँकि पहचान ही है डाइवर्सिटी, यानी कि भारत को डिफाइन ही करता है उसकी विविधता। भारत बहुत विविधताओं वाला देश है, ठीक। लेकिन यहाँ पर कुछ चैलेंजेस भी हैं। भारत में इतनी विविधताओं के साथ इन विविधताओं की वजह से कुछ चैलेंजेस भी देखने को मिलते हैं जिनको दूर करने की ज़रूरत है ताकि एक सोशल इंक्लूजन आ सके, ताकि समाज में सब लोग एक दूसरे को सम्मान करके चल सकें। और जो डिस्क्रिमिनेशन होता है इस डाइवर्सिटी की वजह से उसको भी कम करने की ज़रूरत है। जो डिस्पैरिटीज़, जो इतनी ज़्यादा अंतर देखने को मिलती है तरह तरह की कंडीशंस में, उसको भी मिनिमाइज़ भी करने की साथ ही साथ ज़रूरत है। तो एक तरफ तो देश अपना डाइवर्सिटी को भी अडॉप्ट किए हुए और दूसरी तरफ इन सबको एक साथ लेकर के इंक्लूसिव सोसाइटी बनाने का भी एक चैलेंज हमारे सामने है। However, efforts are being made to foster inclusivity and ensure equal opportunities for all individuals regardless of their caste, language, religion or region. तो हमारी डाइवर्सिटी के बावजूद भी प्रयास ये किए जा रहे हैं, ये करती प्रयास हमेशा से किए जाते रहे हैं कि एक इंक्लूसिव समाज बनाया जाए, ठीक, सभी लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, सबको एक समान अवसर मिले, सभी लोगों को, चाहे वो किसी भी कास्ट के हों, किसी भी लैंग्वेज को बोलने वाले हों, कोई भी धर्म हो या किसी भी क्षेत्र से आए हों, वो अगर भारतीय हैं तो उनके साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए, सबको एक समान अवसर प्रदान किए जाने चाहिए डेवलप होने के लिए। इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स।